घर का पूरा मॉडल बना रखा है, वो देखने को मिलेगा। और तो उनको ट्रेन में मतलब उनकी अस्थियाँ लेके आए थे, तो ये देख सकते हैं आपने चित्र दिखा रखा। तो गाइज अब मेन गेट के बाहर आ चुके हैं, अब अंदर जाएंगे। और यहाँ का नियर Metro Station पड़ेगा आपको Delhi Gate, तो Delhi Gate से आप आ सकते हैं। और आपने ये देख ही सकते हैं क्या लिखा हुआ है, राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय है, इस म्यूजियम में हम आए हैं। तो गाइस जय श्री राम, सभी का स्वागत है न्यू वीडियो में। तो आप देख ही सकते हैं हम कहाँ पर आए हैं, पीछे देख ही सकते हैं गांधी जी है, तो गांधी जी का म्यूजियम है, उसमें आए हैं। तो यहाँ पर अभी म्यूज़ियम में क्या क्या है अभी देखेंगे हम अंदर जाके, तो बाकी हम बताते हैं। वैसे तो इस म्यूज़ियम में आपको देखने को मिलेगा कि गांधी जी को जो गोली मारी गई थी उनमें से एक गोली मिलेगी आपको। और यहाँ पर गांधी जी का मतलब जो रियल में घर घर का पूरा मॉडल बना रखा है वो देखने को मिलेगा। और बाकी तो गाइस बाकी ये है कि गांधी जी के लाइफ में जो एक पुस्तक पढ़ के उनकी ज़िंदगी बदल गई थी, उस पुस्तक के बारे में भी दिखा रखा है। तो अभी देखते हैं अभी क्या क्या है अंदर, आपको दिखाते हैं। तो चलो चलते हैं अंदर। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं वो अंदर जा रहे हैं और यहाँ पर ये मतलब एलईडी एलईडी पे लगा के उसमें दिखाया जाता है गांधी जी के बारे में, सारी डिटेलिंग बताई जाती है वीडियो में कि क्या क्या उनकी लाइफ से रिलेटेड था और उनके बारे में म्यूज़ियम में सब कुछ है। जैसे कि आप देख सकते हैं अरविंद बैठा है, ऐसे पब्लिक आती है और बैठती है और ये जो एलईडी पे चलाया जाता है और बताया जाता है वो लोग देखते हैं।
तो गाइस जैसा आप देख सकते हो gandhi museum के अंदर की साइड आ चुके हैं। देख रहे हो गांधी के बारे में दिखा रखा है, तीन मंदिर के बारे में जैसा आप देख रहे हो। बाकी आपको यहाँ पे लाइब्रेरी लाइब्रेरी भी मिल जाएगी आप, ये देखो गाइस गांधी के बारे में। बाकी और दिखाते हैं आपको वीडियो में, वीडियो बने रहना। बाकी जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर लो गाइस जाकर। तो गाइस अभी हमने नीचे की साइड का दिखाया आपको gandhi museum का, अब ऊपर की साइड हम म्यूजियम दिखा रहे हैं, संग्रहालय जो वाला गांधी का।
तो गाइस अभी दिखाते हैं म्यूजियम में अच्छा मतलब लगा रखा है, बाकी डिटेलिंग है, नीचे लाइब्रेरी और बाकी चीज़ें थी, अभी ऊपर भी आया, अभी और देखते हैं क्या क्या है।
हे गाइस, तो आज हम बात करेंगे national gandhi museum के बारे में। तो अगर गाइस आप राष्ट्रपति महात्मा गांधी जी के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं और महसूस करना चाहते हैं तो आपको देश के अलग राज्यों में स्थित इन gandhi museum का दौरा एक बार जरूर करना चाहिए।
महात्मा गांधी, जिन्हें मोहनदास करमचंद गांधी बापू या राष्ट्रपति के नाम से भी पुकारा जाता है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख नेता थे। उन्होंने देश की जनता को हिंसा का मार्ग छोड़कर अहिंसा के आधार पर स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने अहिंसो उन्होंने असहयोग आंदोलन से लेकर नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन जैसे कई आंदोलनों के जरिए भारत को स्वतंत्रता दिलाने को में अहम भूमिका निभाई। आज पूरे देश में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का नाम बेहद सम्मान से लिया जाता है। साथ ही आने वाली पीढ़ी को उनके विचारों से अवगत कराने के लिए, उन्हें सादे जीवन की झलक दिखाने के लिए देश के कई राज्यों में gandhi museum बनाए गए। बता दें कि महात्मा गांधी ने हमेशा परंपरागत भारतीय पोशाक धोती व सूत से बनी साल पहनी थी, जिसे स्वयं चरखे व सूत से काटकर हाथ से बनाते थे। आज हम उनको बता दें इनकी आज हम आपको बता दें इन्हीं gandhi museum में से कुछ के बारे में बता रहे हैं, जहां पर आपको एक बार जरूर जाना चाहिए।
तो गाइस आप देख ही सकते हैं गांधी जी के कुछ मूल वचन जो आप देख सकते हैं। और बाकी ये गांधी जी की डांडी, जिसे डांडी मार्च किया था उन्होंने। और बाकी अभी देख ही रहे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, पूरी डिटेल दे रखी है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं गांधी जी के द्वारा उत्पाद किया हुआ उद्योग ये है जो उन्होंने बनाया था। तो ये देख सकते हैं आप, वो चरखे से जो करते थे और बनाते थे, ये आपके सामने है, ये लिखा हुआ है, आप देखिए। तो गाइस देख सकते हैं गांधी जी के कार्यालय कक्ष की। तो ये देख सकते हैं रुई जो उद्योग से वो बनाते थे, उनके चरखे का सामान है, चप्पल है और पानी पीने का आप देख सकते हैं। और बाकी ये उनका पूरा कक्ष का सामान रखा गया है, यहाँ पर कुशन से लेके सब पड़ा है और वो उनकी माला पड़ी है और किताब है जो वो पढ़ते थे। तो आप देख ही सकते हैं वो लैंप पड़ा है कक्ष में। तो गाइज आप देख ही सकते हैं गांधी जी के जो तीन बंदर कहा जा कहा जाता है कि बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, तो ये तीनों आप देख सकते हैं चित्र के द्वारा दिखाया गया है ऊपर। तो देखिए ना मेरी तरफ क्या मार रहा है। तो गाइज ये करेंसी में मतलब गांधी जी की फ़ोटो लगी हुई थी, तो शुरू से लगी आई है आज तक। अभी भी आप देख सकते हो कोई भी करेंसी नई या पुरानी होती है उनमें फ़ोटो ज़रूर होती है गांधी जी की। तो वही है, इसमें दिखा रखा है सारी करेंसी की पुराने से लेकर नई तक सब दिखा रखी है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं गांधी जी की जब मृत्यु हुई थी तो उनको ट्रेन में मतलब उनकी अस्थियाँ लेके आए थे। तो ये देख सकते हैं आपने चित्र दिखा रखे हैं सारे, जो पुराने टाइम के जो उनके साथ के लोग थे उन्होंने दिखाए थे। और ये कितनी भीड़ थी ट्रेन में, और ये नीचे ट्रेन का भी आप देख सकते हैं बना रखा है कि कैसे था।
तो गाइस देखिए ये आगे चल के आपको और दिखाते हैं। यहाँ पे भी ये चित्र चित्र द्वारा बताया गया है ये गांधी जी की अस्थियाँ और उनकी अंतिम यात्रा के टाइम कितनी भीड़ थी। और ये देख सकते हैं ये देख सकते हैं ये चाचा नेहरू जी देख रहे हैं आप, यहाँ खड़े हैं और उनके साथ लोग हैं। और इनकी अंतिम यात्रा के टाइम देखिए आप लोग कैसे साथ दे रहे जा रहे थे। और ये लोगों का चित्र दिखाया गया है पुराने टाइम का। अभी आगे चल के और दिखाते हैं, आगे जो उनकी गोली मारी गई थी उसके बारे में भी दिखा रखा है, ज़रा वो भी देखते हैं। तो आप देख ही सकते हैं ये जब अंतिम समय था गांधी जी के हाथ में ये घड़ी थी और उनकी धोती थी जिस पे रक्त के निशान है पूरे खून के। और ये गोली देख सकते हैं आप सामने, ये आखिरी उन्हीं गोलियों में से एक गोली है जो यहाँ इस म्यूज़ियम में रखी रखी गई है। और आप देख ही सकते हैं ये दिखाने के लिए रखी गई है।
तो गाइस जैसा आप देख सकते हो ये स्टैचू के माध्यम से दिखा रखा है किसी विरोधी का सामना करे करना पड़े तो उसे प्रेम से जीती है, उसके बारे में उद्देश्य दे रखा है गांधी जी की। देख रहे हो स्टैचू बना रखा पूरा वैसी, उसके बारे में दिखा रखा है। ये गांधी दांडी यात्रा में जो हुआ था ना गांधी का, उसके बारे में दिखा रखा है। ये देखो गाइस, आप फोटो में भी दे, देख सकते हो लिखा हुआ है। ये देखो गाइस,
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं इस म्यूज़ियम के अंदर गांधी जी गांधी जी के घर का स्ट्रक्चर भी बना रखा है पूरा। ये अभी देखिए बाहर से आपको दिखा रहा हूँ मैं। बाकी बहुत सारे रूम बना रखे हैं और उनका घर का स्ट्रक्चर था। और ये गांधी जी का मतलब बाहर का कमरा था मेन, देख सकते हैं आप बाहर है ये कमरा। तो इसमें भी गांधी जी का सामान पड़ा होता था और रहते थे। पूरा मतलब स्ट्रक्चर बना रखा है उनके घर का। तो बाकी गाइस अभी अंदर भी दिखाते हैं आपको कैसा है पूरा रियल जो उनका घर था उसका स्ट्रक्चर बना रखा है। तो देखिए आप ये जैसे बना रखा है पूरा ऊपर से नीचे तक, मतलब सेम ऐसा ही उनका घर था। और पूरी इस म्यूजियम में पूरा स्ट्रक्चर मिल जाएगा आपको। ये लक्कड़ का छत डाल छत डली हुई है और ये कमरे बने हुए हैं। और कमरे में क्या क्या सामान होता था जैसा कि आप देख सकते हैं, ये पानी पीने के लिए बना रखा है उनका मतलब मटका, और बाकी खिड़कियां लगी है। और ये फ़ोटोज़ उनकी लगा रखी है जिससे बताया जाता था कि उनके जीवन में क्या क्या चीज़ें थी, उनके साथ कौन कौन थे। बाकी सारी डिटेल आपको ना गाइज यहाँ आके मिलेगी, तो आप पहले यहाँ पर आओ और विजिट करो, उसके बाद आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। बाकी म्यूज़ियम बहुत बड़ा है जिसको हम एक एक करके भी मतलब आपको बताना चाहे तो बता नहीं पाएंगे। बाकी देखिए आप देख ही सकते हैं ये बाहर गार्डन भी बना रखा है उस तरीके से।
तो गाइस ये गांधी जी का घर का पूरा स्ट्रक्चर बना रखा है इसके अंदर, महात्मा gandhi museum के अंदर देख रहे हो पूरा, उसके बारे में पूरे सही से बना रखा है। देख रहे हो हूबहू जैसा उनका घर था पहले का।